ये आपकी जीवन है और इससे जादा इस दुनिया में कुछ भी इंपोर्टेन नहीं है। अपने अंदर ये कॉमिट्मेंट जरूर रखना कि आप अपने लक्ष को प्राक्त करने के लिए अपना 100% जरूर दोगे। अगर आप ठक चुके हो फिर भी आपको वोही करना होगा। अपने अंदर एक कॉमिट्मेंट तयार करो। अगर आपको कुछ भी दिखाई भी नहीं दे रहा है फिर भी करते जाओ और एक्सकीवस देना बंद करो। जो जिन्दगी आप चाते हो बोज जीने के लिए अपने सारी चाहते पूरी करने के लिए सारी कीमत आपको ही चुकाना होगा। आपने कामों में एक मोमेंटम और कॉंसिस्टेंट सी लाना होगा। हर सफल इंसानों में बस एक ही चीज कॉमन होती है वो बस थोड़ा सा जाधा करते हैं और वो ही चीज आकिरकर बहुत बड़ा बन जाता है और सादरान इंसानों से फ़क बना दीता है आपके अंदर भी एक पडिवर्तन जरूर आएगा लेकिन आपके अंदर एक कॉमिटमेंट लाना जरूरी है आप क्या बाकई में एक कॉमिटमेंट करने के लिए राधी है यही चोटी चीज यह आपको जीवन में बहुत उपर ले जाएगी सोचो आप जीवन में जो कुछ भी चाते हो वो आपको बस बहुती आसानी से मिल जाए हर बात हर वक्त कोई भी मेहनत के बिना ही तब आप मेंसे कुछ लोग यही कहेंगे कि आरे वाह यह तो बहुती अच्छी बात है लेकिन नहीं मेरे भाई इससे तो आप कमजोर पर जाओगे जब आपके जीवन में मुश्किले आएगी तब आप समझी नहीं पाएंगे कि आपको आकिरकार करना क्या होगा क्योंकि आप तो उन सारे मुश्किलों से जूजे ही नहीं हो जो आपको मजबूत बनाएं कठिनाई और संघर्ष के बिना आप आगे नहीं बढ़ सकते आप अपने अंदर कोई भी ताकत तयार नहीं कर सकते दर्ध ही आपका दोस्त है और साइद आप ये नहीं मान सकते पर आपके अंतरात्मा में यही एफिलोस्वन लाएगा और जो लाब आपको होगा वो बहुती लंबे समय के लिए होगा आप एक मजबूत इनसान बनोगे दर्ध ही आपका दोस्त है आप अगर नाकामियाब नहीं बनोगे और अगर स्टागिल नहीं करोगे आप अगर हतास नहीं होगी और आपके अंदर एक इनर इनरजी तयार भी नहीं होगी आपको इस जिवन में इतना दर्द दिया गया है क्योंकि आप उसे हैंडल कर सकते हो आप बहुत ज़ादा मजबूत हो इस दर्द के साथ जीने के लिए और आपको देख कर ही तो लोग इंस्पायर होंगी और कहेंगे कि उसने करके दिखाया है मैं भी करूंगा आप अपने आपको जितना मजबूत समझते हो आप इससे भी ज़ादा मजबूत हो इस वक्त आपने अपनी सारी चैलेंजेस से जूज रहे हो बाद में आप इतना ज़ादा ताकत पर बनोगे कि आपको किसी की जरूरत नहीं पड़ेगी आप खुद एक पावर हाउस बन जाओगे और इसे लिए हार मत माल लेना आपके जीवन में एक परपस है और आप अगर उसे ढूंट लेते हो और आगे बढ़ते रहो और खुद को इंप्रूब करते रहो तो वो ही बहतर होता है आपके स्ट्रागेल ही आपकी जीवन की एक हिस्सा है आपके स्ट्रागेल ही आपको वो इंसान बनाएगी जो आप कल बनना चाते हो आपकी संखर्स ही आपके लिए एक तौफा है जिसके प्यार में एक दिन पूरी दुनिया पर जाएगी लोग कभे भी उस आदमी की कहानी नहीं सुनना चाते है जिन्होंने संखर्स किया है लोग बस उन लोगों के कहानी सुनना चाते हैं जो दुख दर्द छेल कर भी जिन्दगी में बड़ा कुछ हासिल किया है